जय हिंद दोस्तों, आप देख रहे हैं Kumar solutioN और आज के इस वीडियो में हम काफ़ी अच्छा टॉपिक बात करने वाले हैं। हालांकि एक दो मुझे मेल पे मैसेज आया हुआ था कि ये पुरवा और पछवा क्या होता है, तो मैंने थंबनेल भी काफ़ी अच्छा बनाया है। इसमें एक बच्चा कह रहा है कि अरे ओ चाचा, इतना ठंडी काहे बढ़ गया है? तो चाचा भी कहते हैं गब्बर के स्टाइल में, पुरवा हवा है बेटा। तो अच्छा ये क्या होता है? तो इसी में मैंने वीडियो बनाया। वीडियो को पूरा देखिएगा, पाँच से छः मिनट का वीडियो होगा, आपका पूरा क्लियर हो जाएगा कि ये हवा क्या होता है, ठीक ना। तो एट फर्स्ट तो ये क्लियर कर लो कि पूर्वा और पछवा में अंतर क्या है। देखो, पूर्वा हवा वो होता है जो पूरब से पश्चिम की तरफ जा रहा है, मतलब क्लियर हुआ, जिस तरफ सूरज उगता है और जिस तरफ सूरज डूबता है, तो उगते हुए से डूबते की तरफ जाता है, मतलब पूरब से पश्चिम की तरफ जाएगा वो होगा पूर्वा, और फिर पश्चिम से अगर पूरब की तरफ आएगा तो वो होगा पछवा। ये डॉट तो क्लियर हो गया। अब जानते हैं ये सब कितने टाइप का होते हैं, क्या होते हैं, पूरा डीपली जानने का प्रयास करेंगे। तो देखो, पहले क्या होता है कि गर्मी के टाइम में भी हवा बहता है दो टाइप का। एक गर्मी के टाइम में हवा ऐसा आएगा कि जिसमें आपका पूरा नाक उक सूख जाएगा, मतलब कपड़ा आप सूखने के लिए तो तुरंत सूख जाएगा, मिट्टी से में दरारें आना शुरू हो जाती है, पानी नहीं होता, बारिश नहीं होती, मतलब पूरा अकाल टाइप का मौसम हो जाता है, काफ़ी खतरनाक मौसम, लू सब लगना शुरू हो जाता है। तो एक गर्मी में इस टाइप का हवा बहता है। और दूसरा वही गर्मी में इस टाइप का हवा बहेगा कि आपको लगेगा कि नहीं काफ़ी अच्छा मौसम है, हम लोग धूप में भी घूम सकते हैं, अच्छा खेलते धूपते हैं, ठीक ना। लेकिन बूढ़े लोगों को दिक्कत हो जाता है, उसके पाँव में जहाँ पे पेन या कहीं चोट लगा होता है ना, हड्डी दर्द करना शुरू हो जाता। तो गर्मी में भी इस टाइप का मौसम आ जाता है, तो उसे हम कहते हैं कोल्ड समर। क्या कहते हैं? Cold summer. तो ये हो गया गर्मी का दो टाइप का हवा। हम पूरा बात करेंगे कहाँ से क्या हवा बहता है, मैप, मैप के थ्रू बात करेंगे, पर पहले कुछ स्लाइड देख लो कि किस किस टाइप का होता है, जिससे आपका बैकग्राउंड थोड़ा तैयार हो जाए। ओके, फिर अब आते हैं विंटर पे। देखो विंटर में भी कभी-कभी क्या लगेगा, जैसे कि अभी का प्रेजेंट टाइम में, मतलब ये फरवरी के टाइम में या फिर नवंबर के टाइम में जो ठंडा होता है ना, वो क्या होता है, पूरा आपका मौसम मतलब साफ रहेगा, ठंडी रहेगा पर मौसम साफ रहेगा, कुहासा बिल्कुल भी नहीं रहता, पूरा क्लियर होता है। तो एक ठंडी का ये मौसम होता है। और दूसरा क्या होता है कि काफ़ी मतलब कुहासा गिरेगा, आपको बिल्कुल इस टाइप का बंदर के टाइप में रहना पड़ेगा, भालू का शकल बनाना पड़ेगा, पूरा ढकना पड़ेगा खुद को, क्योंकि काफ़ी तेज़ हवा बहती रहती है और काफ़ी ठंडा रहता है, काफ़ी कुहासा रहता है, उसमें आपको आग जलाना पड़ेगा, मतलब इस टाइप का स्थिति बन जाता है। तो ये सब क्यों होता है, आज हम उस पर पूरा बात करने वाले हैं। पहले एक छोटा सा मैप दिखाते हैं हम इंडिया का, जिसमें देखो हम क्या करेंगे यहाँ पे अगले मैप में बताएंगे, मतलब इंडिया को चार पार्ट में डिवाइड करेंगे। पर यहाँ पे सीधा समझो, इस साइड से है हिमालय, ठीक है ना, हम जो भी कर्सर डाल रहे हैं ये रेड कलर का, ये क्या हुआ अपना हिमालय हुआ। और इस साइड से जो है इंडियन ओशियन है, यहाँ पे बे ऑफ बंगाल यानी बंगाल की खाड़ी है, और इस साइड से क्या है पाकिस्तान वाला साइड है, क्लियर। तो विंटर साइड से जो हवा आएगा वो हमेशा क्या होगा, माउंटेन के साइड से जो हवा आएगा वो क्या होगा, ठंडा हवा आएगा। चलो अब बड़े मैप पे बात करते हैं, थोड़ा अच्छे से क्लियर होगा। देखो ये अपना आ गया मैप, ओके, यहाँ पे थोड़ा हम पेन सेलेक्ट कर लेते हैं।
हाँ देखो यहाँ पे हम इंडिया को चार पार्ट में थोड़ा डिवाइड करते हैं, रियल में नहीं, बताने के लिए इमेजिनरी लाइन, ठीक ना, उतनी मेरी औकात नहीं और मैं कोशिश भी नहीं करूँगा कभी। देखो यहाँ पे इस साइड से हो गया अपना हिमालय रीजन, ओके, इस साइड हो गया पाकिस्तान का रीजन, यानी यहाँ पे जो अपना है वो एक थार डिजार्ट है, मरुस्थल है। मरुस्थल जानते हो ना, जहाँ पे पूरा बालू रेत ही रेत भरा हुआ है, ठीक है ना, पेड़ पौधा बिल्कुल नहीं है, गर्म मौसम पूरा, तो ये थार है। इस साइड आपका अरेबियन सी है, मतलब महासागर है, और इस साइड बे ऑफ बंगाल, यानी ये भी महासागर है, ओशियन है। ये चारों पार्ट क्लियर हो गया। यहाँ पे देखो, पेन थोड़ा रेड कर दे, ऊपर की तरफ जो होता है ना, नॉर्थ लिखा रहा तो मैं याद होगा, क्योंकि ऊपर जो होता है ना उत्तर होता है, उत्तर होता है। नीचे हो गया आपका दक्षिण, इस साइड होता है पूरब और इस साइड होता है पश्चिम। पूरा क्लियर, जैसे मैं कह रहा हूँ ना, पूरा दिमाग से देखना है आपको, कहीं कोई दिक्कत नहीं आएगी। देखो, अच्छा एक प्रश्न आपके दिमाग में आ सकता है कि हवा हमेशा पूरब या पश्चिम की तरफ ही क्यों बहता है, उत्तर दक्षिण की तरफ क्यों नहीं बहता है? तो इसका सीधा सा आसान आंसर है कि पृथ्वी जो है पश्चिम से पूरब की तरफ घूमता है, इसीलिए हवा पूरब से पश्चिम या पश्चिम से पूरब की तरफ ही जाएगा। जैसे मान लो आप अगर ट्रेन से जा रहे हो तो हवा कभी आपको इधर से हिट नहीं करेगी, हवा हमेशा सामने से हिट करती है। क्लियर? तो यही रीज़न होता है। कभी कभी होता है कि उत्तर से दक्षिण हवा आपको देखने को मिल जाएगा जब आंधी होता है, उसके लिए जो होता है ना टेम्परेचर जिम्मेवार होता है, क्योंकि टेम्परेचर अधिक होगा तो वो खाली स्थान को भरेगा, वो सब अलग लॉजिक है, उसके लिए हम अलग अलग वीडियो बना देंगे कि हवा कभी तेज़ क्यों होता है, कभी आसान क्यों हो जाता है, हल्का क्यों हो जाता है, वो सब अलग टॉपिक है, ठीक है ना। अभी हम बात करते हैं पूर्वा पछवा गर्म ठंडा, ये सब बात करते हैं, ठीक। तो देखो, मतलब अगर इस साइड से ये पश्चिम है तो यहाँ से अगर हवा जाएगा, इसको भी हम कहेंगे पश्चिम वाला हवा, मतलब पछवा हवा, और यहाँ से भी जाएगा उसको हम क्या कहेंगे, पछवा हवा कहेंगे। लेकिन इसके विपरीत अगर इस साइड से हवा आ रही है तो इसे हम क्या कहेंगे, पूर्वा, और यहाँ से भी हवा जाएगी इसे भी हम कहेंगे पूर्वा। फिर हमने यहाँ पे डिवाइड किया है ना, इसका हमको पता चलता है कि ऐसा क्यों मैंने किया। देखो यहाँ पे अपना हिमालय है, हिमालय पे रहता है बहुत अधिक बर्फ, ठंडा, तो इस साइड से जो हवा लेके आएगा वो हमारा क्या होगा, काफ़ी ठंडा हवा होगा। मतलब ये चाहे गर्मी में आए या चाहे ठंडी में आए, हमें लगेगा ठंडी। ठंडी में आएगा तो काफ़ी मौसम जो है आपका धुंधला मौसम होगा, मतलब काफ़ी कुहासा गिरेगा। इसीलिए आप देखते होंगे कि जो हमारा इस साइड का स्टेट है, नॉर्थ ईस्ट का स्टेट है, जिसमें कि उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड, ये सब जो स्टेट है उसमें आपको ठंडी में कुहासा देखने को मिलेगा जब पूर्वा हवा बहेगा तब। क्लियर? ये क्लियर हो गया अच्छे से। अब देखो पूर्वा हवा यहाँ नीचे भी है, अगर ये महासागर की तरफ से हवा आएगा ना, ठंडी के टाइम की बात कर रहा हूँ, फिर बात करेंगे गर्मी की बात की, ठंडी में आएगा तो आपका यहाँ पे मौसम क्या होगा, साफ होगा, काफ़ी तेज़ हवा बहेगी, पर आपको मौसम अनुकूलित लगेगा, थोड़ा ठीक ठाक लगेगा।
इस साइड से जो हवा आएगी वो हवा अधिक तेज होगी कंपेरिजन टू पूर्वा हवा। पछवा हवा क्या होगा, काफ़ी तेज होगा और ये अपने साथ थोड़ा बहुत मतलब कुहासा जो है ना वो लेके आएगा अगर धूप थोड़ा अधिक हो रहा है तो, क्योंकि ये अपने साथ हमेशा क्या करती है, बादल कैरी करती है। इसीलिए आप देखते होंगे कि कर्नाटक के साइड में कंपटीशन में पूछा भी जाता है कि मतलब ठंडी के टाइम में कौन से स्टेट में बारिश होती है, तो आपको कर्नाटक टिक करना पड़ता है। हालांकि उसका रीजन दूसरा होता है, ये हवा वहाँ जाता है और फिर टकरा के वापस आता है तब होता है, ठीक ना, लेकिन यहीं से वो बादल लेके जाता है। ये हुआ क्लियर। अब देखो इस साइड से हवा आएगी, चाहे ठंडी या गर्म, कभी भी अगर इस साइड से हवा आएगी ना पछवा हवा, तो वो हवा काफ़ी गर्म होगी, बहुत ज़्यादा गर्म। जो कहते हैं ना जो मिट्टी में दरारें आने वाली हवा, मतलब मैं जो आपको ये, ये पिक्चर दिखाया हुआ था, ये वाला, ये जो आप देखने को मतलब देखने को मिलता है, या फिर इस टाइप का ठंडी के टाइम में अगर इस टाइप का आपको देखने को मिलता है, तो ये कहाँ का हवा होता है, ईरान के साइड से, पाकिस्तान के साइड से जो हवा आता है वो, क्योंकि यहाँ पे थार मरुस्थल है, इसीलिए इसीलिए हमको यहाँ से जो हवा आता है वो हमको काफ़ी गर्म देखने को मिलता है। और फिर अरेबियन, अब चलो ये हो गया, ये हो गया ठंडी वाला। अब बात करते हैं गर्मी के टाइम में क्या होगा। गर्मी के टाइम में तो क्लियर हो गया कि इस साइड से हवा आएगा तो वो काफ़ी गर्म होगा। अरेबियन सी से जो आएगा ना, तो यहाँ पे ये मानसून लाता है, ये हवा मानसून लेता है और बारिश आना शुरू हो जाएगा, थोड़ा ठंडा ठंडा फील होगा। मतलब उस टाइम में क्या होता है कि पछवा हवा ही आपको ठंडा फील करवाता है, लेकिन यहाँ से अगर पछवा हवा आ रही है तो वो क्या होगा, आपको गर्मी फील करवाएगा। ठीक इसके अपोजिट अगर इस साइड से पूर्वा हवा आ रही है तो काफ़ी ठंडा, मतलब पुराना चोट जख्म जो होगा ना वो सब दर्द करना शुरू हो जाएगा। लेकिन वही नीचे अगर बंगाल की खाड़ी वाला हवा आएगा तो वो आपको थोड़ा गर्म लगेगा। तो इसीलिए कहा जाता है कभी कभी पछवा ठंडा होता है, कभी कभी पूर्वा ठंडा हो जाता है। तो ये क्या रीज़न है, तो उम्मीद करते हैं अब ये क्लियर आपका अच्छे तरह से क्लियर हो गया होगा, ठीक है ना। अगर आप चाहते हो कि और आपका ये क्लियर हुआ होगा कि अच्छा ये हवा ऐसा है, सब कुछ क्लियर हो गया होगा, तो कमेंट बॉक्स में जरूर मेंशन करना। तब हम आगे एक और ये वीडियो बना देंगे कि हवा कभी तेज और काफ़ी स्लो क्यों हो जाता है, क्योंकि वो तो निर्जीव है ना, वो तो एक मोशन में चलना चाहिए था, तो ऐसा क्यों होता है। ये काफ़ी हम अच्छे से क्रिस्टल क्लियर वीडियो बना के आपके पास लेके आ जाएंगे। लेकिन उसके लिए अगर आपको ये अच्छा लगा और ये अगर आपको पता नहीं था या पता था, दोनों बात कमेंट बॉक्स में लिखिएगा ताकि हम भी तो समझ पाएँ कि आप लोगों को पता था या नहीं पता था। तो चलिए वीडियो को एंड करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।